T20 world cup 2021 का आयोजन 17 अक्टूबर से यूएई और ओमान में किया जाएगा और इसका फाइनल मुकाबला 14 नवंबर को होगा। इस टूर्नामेंट के लिए ऑस्ट्रेलियाई पूर्व स्पिनर ब्रैड हॉग ने भारतीय प्लेइंग इलेवन का चयन किया है और वो चाहते हैं कि इस टीम के साथ भारत मैदान पर उतरे। ब्रैड हॉग ने अपनी प्लेइंग इलेवन में शिखर धवन को शामिल नहीं किया है, जिन्होंने ipl 2021 के पहले पार्ट में काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी की थी और रन बनाने के मामले में पहले नंबर पर थे। ब्रैड हॉग ने अपनी प्लेइंग इलेवन में rohit sharma के साथ Virat Kohli को ओपनिंग की ज़िम्मेदारी दी है। इन दोनों चयन का साफ मतलब ये है कि शिखर धवन के लिए उनकी टीम में कोई चांस नहीं है। वहीं नंबर तीन के बल्लेबाज के तौर पर उन्होंने Suryakumar Yadav को अपनी टीम में शामिल किया है। वहीं उन्होंने के एल राहुल को बतौर बल्लेबाज नंबर चार के लिए टीम में जगह दी है, जबकि पाँचवें नंबर के लिए उन्होंने ऋषभ पंत को टीम में चुना है। ब्रैड हॉग ने कहा, मैं शिखर धवन के प्रति थोड़ा कठोर हो सकता हूँ, लेकिन मध्यक्रम में उन्हें कुछ अटैकिंग प्लेइंग की ज़रूरत है और उसकी वजह से वो Virat Kohli को ओपनर के तौर पर देख रहे हैं। वहीं नंबर छः पर बल्लेबाजी के लिए उन्होंने हार्दिक पांड्या को रखा है। वहीं नंबर सात के लिए उन्होंने स्पिन ऑलराउंडर जडेजा को चयन किया है। साथ ही उन्होंने कहा कि वो ऋषभ पंत को टीम में फ्लोटर के रूप में रखना चाहेंगे, क्योंकि अगर सातवें ओवर में विकेट गिरता है तो उन्हें उनके ऊपर भेजेंगे, जिससे कि वो गेंद पर हावी हो सके। ब्रैड हॉग ने गेंदबाजों के बारे में कहा कि वो कुलदीप यादव और युजवेंद्र चहल में से किसी एक को टीम में रखना चाहेंगे। हालांकि चहल टीम के नंबर वन स्पिनर है, वही अगर कुलदीप श्रीलंका के में अच्छा प्रदर्शन करते हैं तो उन्हें नज़रअंदाज करना मुश्किल हो जाएगा। वही टीम में उन्होंने भुवनेश्वर कुमार, शार्दुल ठाकुर और जसप्रीत बुमराह को तेज गेंदबाज के तौर पर शामिल किया है। दोस्तों, आपको ब्रैड हॉग की टीम कैसी लगी आप हमें कमेंट्स में इस करके ज़रूर बताइए। और दोस्तों, इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।